काफी रात हो चुकिए और हम लोग माथे रान के जंगल में भटक गये हैं और उपर से बहुत बारिश भी हो रही है गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स अभी बजे हैं सुभे के साप और बाहर हलकी हलकी बारिश हो रही है मैं और मेरे कुछ फ्रेंट्स जा रहे हैं माथे रन गुमने के लिए जो कि बारिश में वहां गुमने का अपना ही मज़ा है तो यहां से अभी हम लोग अंधेरी से घाट को पर जाएंगे और वहां से नेरल और नेरल से करीब टैक्सी में आदे घंटे वहां पर जाने में लगता है माथे रन जाने में तो आप लोग जरूर देखिएगा वीडियो जो लोग गए हैं उन्हें तो पताईए कि वहां क्या क्या है पर जो लोग नहीं गये हैं वो लोग जरूर देखिएगा कि वहाँ क्या क्या है और बारिश के महीने में जरूर जाईएगा तो वहाँ बहुत मज़ा आएगा काफी पैदल चलना पड़ सकता है आप लोगों को कुछ लोग होता है जो नहीं चलना चाहते हैं या फिर चलने में समर्थ है तो होड़ा और बग्गी का भी इंतिजाम है तो आप उसको पे करके आप उससे भी घुम सकते हैं कि पैदल घुमने का अपना मज़ा है तो आप लोग जरूर देखिए ये वीडियो मिलते हैं माथेरन में के लिए अमने काफी चलने के बाद हम लोग माथेरन में होटे में पहुंच गए हैं अब देख सकते हैं पीछे कितना अच्छा वियो ग्रीन ग्रीन और अब यहां बैग वैग रखे फिर गोमने निकलेंगे कितना है फिए सब्स्यक्षब्सんだ ऐन सकते हैं फिर पहा है हैं । तो फाइनली जो यह कमरा देख रहें पीछे यह रूम है और अच्छा रूम है हम लोग यहां कल तक रूपने वाले फाइनली फ्रेश होने के बाद हम लोग भूमने निकल रहे बहुत बारिश हो रही है यह खंडाला पॉइंट है अब देखते हैं नीचे क्या है खंडाला है तेरा और यह विस्वाइनली घरा आगे लोगदा रूम्हानली तरा राओवज च्छानली तरा औरेा कुछन के लोगदा है झाल में झाल बहुत ही अद्गुद नजारा पेड़ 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 की वाज़े से बहुत सारे वीडियो नहीं लिये जा रहे हैं यार खाने पीने के कुछ इस्थान है आप चलते हैं नहीं देख बारिश के मौसम में आने में बहुत मज़ा आता है और गर्मी में आएंगे तो गर्मी से पसीने पसीने से लटपत हो जाएंगे पर बारिश का मज़ा ही अलग है है ना है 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 कि अष्ध दिल्ग करेसी है कर दो कर दो फोगी फोगे बहुत हाइट प्याम लोगाए चुक्रे हैं गोमते गोमते शाम हो गई है और काफी भी गए हैं हम लोगाइट पर काफी मज़ा रहा हैं बारिश भी हो रही है अब जा रहे हैं दूसरे पॉइंट पर घुम घुम के मज़ा आ गया है देख रहें जंगल का पूरा एरिया हो बारिश भी हो रही पूरा गीला हो चुके हैं पर काफी फॉग लगा हुआ है बहुत मज़ा रहा है काफी डरावदा चिंग लग रहा है इदर तो कोई भी नहीं दिख रहा है भाई उपर से कुछ-कुछ आवाज भी आ रही है हैं मज़ा रहा है विल्कुल विल्कूल कैसा मज़ा है चाहिए सचीन के लिए कुछ कहना चाहेंगे- अक्ष्बिट नहीं चैंब है कौन से मशम में आना चाहिए बाहरिट के मशम ओई जैसे अभी हम लोग आ ना जुलाइव फर्स्ट वीक ने पूर्स एकों हां मत्तब ज् जासे अभी हुम भी रहे हैं मजा भी आ रहा है ने तो गर्मी में पास्ट हो जाएगे नहीं है पीछे काई यो कुछ दिखीने रहा हो खाइं को पर आप पसीने पसीने अभी है लेकिन बारिश के पानी से और यह चोटी गंगा बोलके नाले में कुदा रहा है काफी मदा रहा है इंज्वाइक कर रहे हैं काफी डरावना सी नहीं हम तीनों के लावा कोई नहीं है इदर कोई भी दिन आया है यह वह बहुत हवा तेज बारिष आने वाली है आज का दिन बन गया कितने बज़े और लोग निकले हैं और घाट कोपर से लोकल लिया यो कि वहां से डिरेक्ट मिलती है कर्जत वाली ट्रेन तो हाँ से हम लोग वने लिया कौन से स्टेशन आए हम लोग नेरल नेरल से फिर 100 रुप्या टेक्सी वाला ना शेरिंग टेक्सी फिर उसके बाद हम लोग होटल आए होटल में रूम लिया और उसके बाद निकले हैं और सच कहों तो जिंदगी यही है मित्रो बागी सब मुम आया है इतने हाइट पे पीछ कुछे खाई फॉगी फॉग में तो कुछ दिखने रहा है कमाल का पॉइंट है यह हो दोनों तरफ खाई है देखी बहुत ही नीचे और यह वाजू भी खाई है फॉग से पूरा कुछ भी नहीं दिख रहा है क्योंकि हम लोग बहुत हाइट में हैं देखिए पूरा पूरा पॉग है और यह फिर एंड पॉइंट हो यह है जन्नत यह है यार समझ लो क्या जन्नत यह है इसके आगे कुछ है क्यालाई तो ने इसके आगे कुछ नहीं है बस मौत है बस आज मैं उपर आसमा नीचे आज मैं आगे जमाना है पीछे आज मैं उपर आज मैं आगे जमाना है पीछे यह देखिए यह जो छोटे छोटे दिख रहे है ना वाइट वाटरफॉल है और क्या मधूर आवाज है और इसके आगे जिन्दगी नहीं है यारो क्योंकि इसके आगे खाई है यह देखिए अद्भुद नजारा बहुत ही मज़ा आ गया माथे रन कम्माल की जगह है मज़ा आ गया अभी तो अभी कितना टाइम होने को है 6.45 अब एक दो और पॉइंट देखके हम लोग होटल में जाएंगे और फिर रात में कुछ थोड़ा बहुत पाटी करेंगे फिर अगले दिन सुबह मोर्निंग में निकलेंगे घुमने के लिए तेज बारिश रिष्टाथ हो चुकी है काफी मज़ा आ रहा हैं लेकिन काफी बारिष लिख ज़ली का अवाज अधान व को कोई दूर गाओ है जहां से आवाज रहे हैं हम लोग को लेट नहीं करना चाहिए हम लोग भटक गहें पूरा रात्ता उपर से बारिश रहे हैं और उपर से बहुत बारिश भी हो रही है पता नहीं कहां पर निकलेंगे हम लोग फोड़ा व्यू देखने के चक्तर में बाटक गहें कि वापी जोर से बारिश भी हो रही है पता नहीं रहा है मां की सबने तो होटल में ही मोवाइल छोड़ दिया था मस एक मैं लेके आया था अब यह तो गलत रास्ता है क्या नहीं कि अब लोटने का जो रास्ता है काफी जंगूर की आवाज डरावनी आवाज आ रहे है वारश रहे है अब यह रात हो चुकी है थोड़ा रास्ता भटक गए है अब शलते चलते सबकी आलत खराब हो चुकी है पीछे देखिये देखिये उबर यहां से हम लोग इधर गयते पहले हम लोग गयते उससाइज लेफ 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 इधर के उससी कुछ समझ मेंने आई सबसे बड़ी बात है ना के श्रीक लाइट है न थोड़ा ठीक लग रहा है यह बहुत अच्छा है भाई रात में जाए वुजिन यही तो बहुत रहा है साथ बजिया था असला मैं और यह सब पुनित लोग थे किसी को कुछ पता नहीं कि लाइस लाइक चालुका के लाइन मि अब भी को जिंकुर अब है फाइनली लगता है कुछ तो आया है काफी हल चल आगा है तो फाइनली आगे है यह बहुत जारा मज़दार और रोमांचित कर देने वाला यह सफर था अब्था आपक देखने के चक्कर में काफी मातकने के बाद फाइनली होटल पहुँच चु अब खाना होना खाएंगे, सो जाएंगे, फिर कल सुभे उठना है, तब तक के लिए बाई-बाई, बॉड नाइट, बॉड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हमारा दूसरा दिन है माथेरन में, सुभे का टाइम है, जाई नाश्ता हो चुका है, और हम लोग अभी घूमने लोग वहै बॉड तक करन ओना है, जाईटी का टूसरा दूसरा को जाएंगे, जाएंगे, सुभे का घंए तक क्था इस में गडे, और हमारा है, जाएंगे, अजु झाएंगे, जाएंगे से प्रे शफालाइबने फफशने ह senin ले एवे वे दुब हैंगे, जाएंगे, झाल झाल कि अब हम लोग निकल रहे हैं माथेरन से काफी अच्छा लगा आके आपके बींग गए ठक गए और आप लोग अगर आना चाहें तो बारिश में आईए मज़ा आएगा गर्मी में ठक जाएंगे बहुत सारे व्यूपॉइंट हैं देखते देखते झाल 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 झाल